सफला एकादशी व्रत कथा महाराज युधिष्ठिर ने पूछा के जनारदन पौश कृष्ण एकादशी का क्या नाम है उस दिन कौन से देवता का पूजन किया जाता है और उसकी क्या विधी है कृप्या मुझे बताए भक्त वच्सल भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि धर्मराज मैं तुम्हारे स्नेह के कारण तुमसे कहता हूँ कि एकादशी व्रत के अतरिक्त मैं अधिक से अधिक दक्षिना पाने वाले यग्य से भी प्रसंद नहीं होता हूँ अता इसे अत्यंत भक्ती और श्रधा से युक्त होकर करें है राजन द्वादशी युक्त पॉष्ण एकादशी का माहात में तुम एकादरचित होकर सुनो इस एकादशी का नाम सफला एकादशी है इस एकादशी के देवता श्री नारायन है विधिपूर्वक इस व्रत को करना चाहिए जिस प्रकार नागों में शेशनाग, पक्षियों में करोड, सब ग्रहों में चंद्रमा, यग्यों में अश्वमेध और देवताओं में भगवान विश्नु श्रिष्ठ ह जो मनुष्य सदैव एकादशी का व्रत करते हैं, बे मुझे परंग, प्रिय है अब इस व्रत की विधि कहता हूं, मेरी पूजा के लिए रितु के अनुकूल, फल, नारियल, नीनबू, नविध्य, आदी, 16 वस्तूओं का संद्रह करें, इस सामगरी से मेरी पूजा करने के बाद रात्री जागर्ण करें, इस एकादशी के व्रत के समान यज्य, तीर्थ, दान, तब तथा और कोई दूसरा व्रत नहीं है, पांच हजार बर्ष तब करने से जो फल मिलता है, उससे भी अधिक सफला एकादशी का व्रत करने से मिलता है, ते राजन, अब आप इस एक राजशी की कथा सुनिये, चंपावती नगरी में एक महिश्मान नाम का राजा राज्य करता था, उसके चार पुत्र थे, उन सब में लुंपक नाम वाला बड़ा, राजपुत्र महापापी था, वह पापी सदा परस्त्री और वेश्यागमन तथा दूसरे बुरे कामों मे अपने पिता का धन नश्ट किया करता था, सदै भी देवता, ब्राहमन, वैश्नवों की निंदा किया करता था, जब राजा को अपने बड़े पुत्र के ऐसे कुकर्मों का पता चला, तो उन्होंने उसे अपने राज्य से निकाल दिया, तब वह विचारने लगा कि कहा जा नगरी में चोरी करता तथा प्रजा को तंग करने और उन्हें मारने का कुकर्म करता, कुछ समय पश्चात सारी नगरी भयभीत हो गई, वह वन में रहकर पशु आदी को मार कर खाने लगा, नागरिक और राज्य के कर्मचारी उसे पकड़ लेते किंतु राजा के भय से, छ पूजा करते थे, उसी व्रिक्ष के नीचे वह महापापी लुम्पक रहा करता था, इस बन को लोग देवताओं की क्रीडास्थली मानते थे, कुछ समय पश्चात पौश क्रिश्न पक्ष की दर्शमी के दिन वह वस्त्रहीन होने के कारण शीत के चलते सारी रात्री सो नही जान के समय सूर्य की गर्मी पाकर उसकी मूर्चा दूर हुई, गिरता पड़ता वह भोजन की तलाश में निकला, पशुओं को मारने में वह समर्थ नहीं था, अता पेडों के नीचे गिर हुए फल उठा कर वापस उसी पीपल व्रिक्ष के नीचे आ गया, उस समय तक भग वान सूर्य अस्त हो चुके थे, ब्रिक्ष के नीचे फल रखकर कहने लगा, ये भगवन अब आपके ही अरपन है, ये फल आप ही त्रिप्थ हो जाए, उस रातरी को दुख के कारण रातरी को भी नींद नहीं आई, उसके इस उपवास और जागर्ण से भगवान अत्यंत प्रसन हो गए और उसके सारे पाप नश्ट हो गए, दूसरे दिन प्रातर एक अतिसुंदर घोड़ा अनेक सुंदर बस्तों से सजा हुआ, उसके सामने आकर खड़ा हो गया, उसी समय आकाशवानी हुई, कि हे राजपुत्र, श्री नारायन की कृपा से तेरे पाप अब तू अपने पिता के पास जाकर राज्य प्राप्त कर, ऐसी वानी सुनकर वह अत्यंत प्रसन हुआ और दिव्य वस्त्र धारन करके भगवान आपकी जयखो कहकर अपने पिता के पास गया, उसके पिताने प्रसन्न होकर उसे समस्त राज्य का भार सौंप दिया और बन का रास्ता लिया अब लुम्पक शास्त्रानुसार राज्य करने लगा उसके स्त्री पुत्र आदी सारा कुटुंग भगवान नारायन का परम भक्त हो गया व्रिद्ध होने पर वह भी अपने पुत्र को राज्य का भार सौंप कर बन में तपस्या करने चला गया और अंत समय में वैकुंट को प्राप्थ हुआ अता जो मनुष्य इस परम पवित्र सफला एकादशी का व्रत करता है उसे अंत में मुक्ती मिलती है जो नहीं करते बेपूँच और सिंगों से रहित पशुओं के समान है इस सफला एकादशी के माहात्मे को पढ़ने से अधवा श्रवन करने से मनुष्य को अशुमेट यग्य का फल मिलता है